और मेरे इस चैनल शेयर Knowledge Pune में आपका स्वागत है।
नमस्कार, हर बार की तरह इस बार भी एक ऐसा शेयर लेके आया हूं जो कि आने वाले समय में आपको अच्छे खासे रिटर्न देने की संभावना रखता है। मात्र एक सौ छप्पन रुपये तीस पैसे का ये शेयर है। इस शेयर का बावन खाई देखते हैं तो बावन खाई एक सौ इकसठ रुपये नब्बे पैसे, वहीं बावन किलो चौहत्तर रुपये पच्चीस पैसे के आसपास का है। कंपनी इन्फॉर्मेशन में जाके कुछ डिटेल देख लेते हैं। तो अब देखेंगे कंपनी ने पिछले क्वार्टर में जहां एक हज़ार तीन सौ बयासी लाख का प्रॉफिट बुक किया था, वहीं इस क्वार्टर में कंपनी ने दो हज़ार दो सौ सत्तावन लाख का प्रॉफिट बुक किया है। तो अब देखेंगे कंपनी ने पिछले क्वार्टर की अपेक्षा इस क्वार्टर में काफ़ी शानदार प्रॉफिट बुक किया है। इसके बाद हम इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लेते हैं। तो आप देखेंगे 49% प्रमोटर का हिस्सा है, वहीं 50% के आसपास पब्लिक का हिस्सा है। ज़्यादातर 50% प्रमोटर हिस्से को हम अच्छा मानते हैं, तो ये काफ़ी शानदार है, 50% के आसपास ही है। अब प्रमोटर ने अपने शेयर को गिरवी रखा है कि नहीं, तो देखते हैं हम। तो अब देखेंगे ग्यारह पॉइंट छब्बीस परसेंट के आसपास प्रमोटर ने अपने शेयर को गिरवी रखा है। ठीक है, ये बात आपको ध्यान में रखनी होगी। इस कंपनी का मार्केट कैपिटल देखते हैं तो देखिए मार्केट कैपिटल है एक हज़ार चार सौ तैंतालीस करोड़ का, जो कि काफ़ी शानदार है। करंट मार्केट प्राइस एक सौ उनचास रुपये चल रहा है। बावन खाई एक सौ बासठ रुपये, वहीं बावन किलो तिहत्तर रुपये के आसपास है। ठीक है, इस कंपनी का एक साल का चार्ट देखें तो काफ़ी शानदार रिटर्न दिए कंपनी ने अपने शेयर धारकों को। इस कंपनी ने एक साल में अपने कस्टमर को दुगना प्रॉफिट बुक करके दिया है। जिस कंपनी का हम क्वार्टरली प्रॉफिट देखते हैं तो देखिए इस क्वार्टर में कंपनी को 24 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है, वहीं पिछले क्वार्टर में 16 करोड़, उसके पिछले क्वार्टर में 35 करोड़, 23 करोड़, 11 करोड़, 14 करोड़ का लॉस हुआ है, 4 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है, 10 करोड़, 6 करोड़, 11 करोड़, 13 करोड़ और 24 करोड़। तो आप देखेंगे इस कंपनी ने हर एक क्वार्टर में काफ़ी शानदार प्रॉफिट बुक किया है। एक क्वार्टर में कंपनी ने लॉस बुक किया था, I think उस समय कोरोना हुआ करता था। Then उसके बाद हम इसका ईयरली प्रॉफिट देखते हैं तो देखेंगे ईयरली प्रॉफिट भी काफ़ी शानदार है इस कंपनी का। कंपनी ने इस साल जहां चौवन करोड़ का प्रॉफिट बुक किया है, वहीं पिछले साल बत्तीस करोड़ का प्रॉफिट बुक किया था। उसके पिछले साल 108 करोड़, इक्यानवे करोड़, बावन करोड़, बयालीस करोड़, तैंतालीस, तिरपन करोड़, तैंतीस करोड़, सैंतालीस करोड़, पचास करोड़, चौवन करोड़ और बाईस करोड़। तो आप देखेंगे इस कंपनी ने हर एक साल में भी काफ़ी शानदार प्रॉफिट बुक किया है। कंपनी के पास रिजर्व देख लेते हैं तो देखिए कंपनी के पास 536 करोड़ का रिजर्व है, जो कि काफ़ी शानदार है। वहीं बोरोइंग देखिए दो सौ पंचानवे करोड़ के आसपास की बोरोइंग भी है। शेयर होल्डिंग पैटर्न मैं आपको बता चुका हूँ, 49% के आसपास प्रमोटर का हिस्सा है, वहीं 50% के आसपास पब्लिक का हिस्सा है। इसमें डीआईएस और एफआईएस भी इसमें इन्वॉल्व है। अब डीआईएस एफआईएस क्या होते हैं, इसमें फॉरेन इंस्टीट्यूट इन्वेस्टर होते हैं और ये इंडियन डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर होते हैं। तो अब देखेंगे इसमें कौन-कौन सी कंपनियों ने इसमें शेयर लेके रखे हैं। तो देखिए एसबीआई ने इसमें शेयर लेके रखे हैं, फ्रैंकलिन करके इसने भी इसमें शेयर लेके रखे हैं। तो यानी बड़ी-बड़ी कंपनियों ने भी इसमें भी इन्वेस्टमेंट करके रखा है।
जिस कंपनी का वन डे का चार्ट देखिए, फाइव डेज़ का चार्ट देखिए, वन मंथ का चार्ट देखिए, सिक्स मंथ का चार्ट देखिए, वाईटीडी का चार्ट देखिए और इसका मैक्सिमम चार्ट देखिए। जी हाँ, इस शेयर में ग्रोथ इस कंपनी का फंडामेंटल बहुत स्ट्रॉन्ग है। जी हाँ, इस कंपनी का नाम है nrb Bearings लिमिटेड। जी हाँ, मात्र एक सौ छप्पन रुपये पैंतालीस पैसे का ये शेयर है। इसका हम फाइनेंशियल देख लेते तो देखेंगे आप जितनी भी डिटेल दी गई है ये सारी डिटेल ग्रीन में है। जब भी, भी आप कोई भी कंपनी का शेयर बाय करते हैं अपने पोर्टफोलियो के लिए, चाहे वो शॉर्ट टर्म हो चाहे वो लॉन्ग टर्म हो, आपको देखना हो उसका फाइनेंशियल। अगर फाइनेंशियल में जितनी भी डिटेल दी गई होती है, अगर ये डिटेल सारी ग्रीन में दी गई होती है तो ये कंपनी के लिए पॉजिटिव साइन होता है। तो आप देखेंगे यहाँ पे हर एक डिटेल ग्रीन में दी गई है तो ये कंपनी के लिए पॉजिटिव साइन है। गाइस, अभी मैं आपको nrb Bearings के कैंडल चार्ट पैटर्न के ऊपर लेके आया हूँ और मैंने यहाँ पे वन डे का एक टाइम फ्रेम लगाया है, आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। और वन डे के टाइम फ्रेम में आप देखेंगे यहाँ पे सुपर ट्रेंड एक्टिवेट हो चुका है और शेयर ऊपर की तरफ मूव कर रहा है, ठीक है। इसके बाद मैं यहाँ पे वन वीक का एक टाइम फ्रेम लगाऊंगा, आप देख सकते हैं वन वीक के टाइम फ्रेम में भी आप देखेंगे यहाँ पे सुपर ट्रेंड एक्टिवेट हो चुका है और शेयर ऊपर की तरफ मूव कर रहा है। Then उसके बाद मैं यहाँ पे वन मंथ का एक टाइम फ्रेम लगाऊंगा, तो आप देख सकते हैं वन मंथ के टाइम फ्रेम में भी सुपर ट्रेंड एक्टिवेट हो चुका है और शेयर ऊपर की तरफ मूव कर रहा है, ठीक है। गाइस, सुपर ट्रेंड कैसे लगाते हैं आप यूट्यूब पे और भी काफ़ी वीडियो हैं जिससे आप जान सकते हैं कि सुपर ट्रेंड किस टाइम फ्रेम में आपको अप्लाई करना है, उस द्वारा आप सुपर ट्रेंड एक्टिवेट कर सकते हैं। और गाइस, जब भी, भी आप कोई भी शेयर लॉन्ग टर्म अथवा शॉर्ट टर्म के लिए बाय करते हैं तो आपको लंबे लंबे टाइम फ्रेम अप्लाई करने हैं और उसमें आपको देखना ये होगा कि सुपर ट्रेंड एक्टिवेट होना चाहिए। जब उन तीनों टाइम फ्रेम में सुपर ट्रेंड एक्टिवेट हो गया है तब भी आप उस शेयर में अपनी पोजीशन बना सकते हैं, जिससे कि वो शेयर आने वाले समय में आपको अच्छे खासे रिटर्न दे सके। गाइस, आपको मैं एक बार फिर से बता देना चाहता हूँ, आपको जो टाइम फ्रेम अप्लाई करना है वो टाइम फ्रेम अप्लाई करना है वन डे का एक टाइम फ्रेम होना चाहिए जिसमें आप अप्लाई कर सकते हैं, वन वीक का एक टाइम फ्रेम होगा और एक वन मंथ का एक टाइम फ्रेम होगा। इन तीनों टाइम फ्रेम में सुपर ट्रेंड एक्टिवेट होना चाहिए, शेयर ऊपर की तरफ मूव करना चाहिए, तभी आप उस शेयर में एंट्री ले सकते हैं, जिससे कि वो शेयर आने वाले समय में आपको अच्छे खासे रिटर्न दे सके। गाइस, अभी मैं आपको मनी कंट्रोल की वेबसाइट के ऊपर लेके आया हूँ। मैं मनी कंट्रोल की वेबसाइट के ऊपर इसलिए लेके आता हूँ, यहाँ पे कम्युनिटी सेंटीमेंट मिल जाते हैं, लोगों का एक ओपिनियन जान लेते हैं इस शेयर के बारे में कि कितने परसेंट लोग इस शेयर को बाय करने के लिए अपना ओपिनियन दे रहे हैं। जब भी, भी आप कोई भी शेयर लॉन्ग टर्म अथवा शॉर्ट टर्म के लिए बाय करते हैं तो आप भी एक बार मनी कंट्रोल अथवा शेयर खान अथवा टिकर टैप ऐप की वेबसाइट के ऊपर जाके देख सकते हैं, लोगों का एक ओपिनियन जान सकते हैं, जिससे कि आपको भी एक आइडिया मिल जाए जो शेयर मैंने बाय किया है वो सही है या नहीं, ठीक है।
तो आप देखेंगे यहाँ पे 100 परसेंट लोग इस शेयर को बाय करने के लिए अपना ओपिनियन दे रहे हैं। जी हाँ, कहीं ना कहीं उन लोगों को भी ऐसा लग रहा है कि ये शेयर आने वाले समय में अच्छे खासे रिटर्न दे सकता है। तो ये कंपनी के लिए बहुत पॉजिटिव साइन बन जाते हैं जब कोई भी आ, जो कम्युनिटी कम्युनिटी सेंटिमेंट है अगर वो हंड्रेड परसेंट कह रहा है कि भाई शेयर को बाय करना चाहिए तो ओबियसली आप इसमें इन्वेस्टमेंट करके रख सकते हैं, तो ये कंपनी के लिए पॉजिटिव साइन होता है। को ये शेयर अच्छा लगता है N R B bearing limited, जो कि मात्र एक सौ छप्पन रुपये साठ पैसे का ये शेयर है, तो आप भी इसे अपने पोर्टफोलियो में लेके रखिए। जी हाँ, ये कंपनी ऑटो सेक्टर की कंपनी है, ये बियरिंग बनाती है, ठीक है। और अभी जितने भी इलेक्ट्रिकल व्हीकल मार्केट में आने वाले हैं इसमें इसकी बहुत डिमांड आने वाली है। शेयर डेफिनेटली ये आने वाले समय में आपको अच्छे खासे रिटर्न दे सकता है। गाइस, अगर आप मेरे इस चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, जिससे कि आने वाले इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक ईजिली पहुंच जाए। Thank you guys.